नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan hamare kisan में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, हमने जो बहत्तर घंटे वाली दवाई का स्प्रे किया था, खरपतवार नाशक का स्प्रे किया था, जो कि बुआई के तत्काल बाद हमने किया था, जिसमें कि हमने आपको वीडियो भी डाला था ब्लॉग के माध्यम से कि हमने जो डाइक्लोसुलम चौरासी प्रतिशत होता है उसका यानी कि Daboch और आर्म स्ट्रोंग का भी स्प्रे किया है और Authority जो एफएमसी की है बहत्तर घंटे वाली दवाई उसका भी स्प्रे किया था। कितनी मात्रा में किया था, कब किया था, कितना पानी लिया था, उसकी संपूर्ण जानकारी का वीडियो भी हमने डाला था और पूरी जानकारी उसमें डाली थी। पर आज बात करेंगे कि दोनों का रिजल्ट कैसा आया है। आज जो स्प्रे किए हुए हमें आठ से नौ दिन हो चुके हैं और आठ से नौ दिन में कैसा रिजल्ट आया है, कौन सी दवाई बेस्ट रही है, कौन सी दवाई ने कैसा रिजल्ट दिया है, पहले किसका रिजल्ट आया है, उसकी पूरी बात करेंगे। और खरपतवार अगर उगी है तो कौन सी कंडीशन में उगी है, वह ख़त्म होगी या नहीं होगी, उससे भी आपको पूरा परिचित कराएंगे। तो आप वीडियो को पूरी जानकारी के लिए पूरा जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक जानकारी पहुंचाने के लिए शेयर जरूर करें। और ऐसी ही जानकारी आप प्याज लहसुन की खेती, सोयाबीन, गेहूं, चना, अलसी, सरसों, मटर की खेती और ऐसे ही सभी परीक्षण करने के लिए और देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें लाल बटन दबाकर और जो है घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे कि हम जो भी वीडियो डालेंगे आप तक बिना देरी के जल्दी से जल्दी पहुँच जाएगा। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, हमने जो Authority दवाई जहां पर डाली थी वहां पर खरपतवार आप देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं उगी है, बिल्कुल भी नहीं उगी है, मतलब नब्बे प्रतिशत जो खरपतवार है वह नहीं उगी है। पर कहीं कहीं पर हम जहां पर वो जो है थोड़ा लेट हुए थे, जैसे कि जहां पर चौबीस घंटे के अंदर अंदर जहां पर खरपतवार नाशक का हमने स्प्रे कर दिया था बुआई के बाद चौबीस घंटे के अंदर अंदर, वहां पर बिल्कुल भी खरपतवार नहीं उगी है। और जहां पर चौबीस से अड़तालीस घंटे के बीच में और अड़तालीस से बहत्तर घंटे के बीच में जहां पर स्प्रे किया है वहां पर कुछ एक खरपतवार हमें देखने को इस प्रकार से मिल रहे हैं, जो कि आप अपनी जो है स्क्रीन पर देख सकते हो। पर इसमें भी जो है रिजल्ट आया है, जहां पर खरपतवार उगे तो नहीं है और कुछ मात्रा में पाँच से सात प्रतिशत खरपतवार हम मान सकते हैं कि उगे हैं, तो उनमें भी वो चाल नहीं है, ग्रोथ नहीं है और वह पीले पड़कर और सफ़ेद रंग के होकर सूखने की कगार पर आ चुके हैं। ये रिजल्ट है Authority का, जो कि एफएमसी कंपनी की Authority नेक्स्ट है, उसका रिजल्ट है हम देख रहे हैं, जिसमें कि हम जो खरपतवार बता रहे हैं बोखना खरपतवार है, यह कुछ कुछ मात्रा में उगा है, पर उगने के जो अंकुरित हो चुका था उसके बाद स्प्रे हुआ, इसलिए यह जो है इसका रिजल्ट ऐसा देखने को मिल रहा है। बाकी तो कहीं पर हमें कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है, खरपतवार नहीं उगी है, मतलब रिजल्ट इसका बहुत ही शानदार आया है। खर्चा भी इसका पाँच सौ से छः सौ रुपये बीघे का आता है, पर रिजल्ट भी उसकी तुलना में ऐसा ही देखने को मिलता है। और कुछ खरपतवार अगर उगती भी है तो वह ग्रोथ नहीं करती है और धीरे धीरे आठ से दस दिन में बिल्कुल पीली पड़कर अच्छी नमी होने पर अच्छे से ख़त्म हो जाती हैं। आप सभी खरपतवारों को देख सकते हो, बिल्कुल ही सफ़ेद रंग के हो चुके हैं, भूरे रंग के हो चुके हैं, जबकि इनका बोखने का रंग हरा होता है, पर इन्होंने कलर चेंज कर दिया है और इसकी जड़ें बिल्कुल ही सड़ चुकी हैं और अब ये बिल्कुल ही चल नहीं पाएगा, अंदर से पत्ती इसकी नहीं निकल पाएगी और जिसके कारण भी यह भी अपने जो है ख़त्म होने की कगार पर चला जाएगा। ये रिजल्ट हो गया Authority का। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अब आगे हम जो है डाइक्लोसुलम यानी कि जो Dhanuka की Daboch और जो डव कंपनी का strong arm होता है उसका रिजल्ट हम देखेंगे। तो किसान साथियों, अब हम आ गए हैं जो आर्म स्ट्रोंग का जो स्प्रे हमने किया था और जो Daboch का स्प्रे किया था उस खेत में क्या रिजल्ट देखने को मिलता है। तो किसान साथियों, यहाँ पर जो है खरपतवार Authority की तुलना में ज़्यादा मात्रा में जो उग गए हैं, पर जो है कंट्रोल इसका भी अच्छा देखने को मिल रहा है। पर खरपतवार यहाँ पर जो चौड़ी पत्ती के अधिकतर हैं उसमें सिर्फ बोखना अधिकतर इसमें उगा है, पर वो उगने के बाद में बिल्कुल सड़ कर ख़त्म हो रहा है। आप देख सकते हो उसकी भी कोई चाल नहीं है और यहाँ से जो डैमेज होकर बिल्कुल ही ख़त्म होने की कगार पर ये भी जा रहा है। तो ये आर्म स्ट्रॉन्ग जो ये strong arm अपना जो होता है डव कंपनी का, उसका रिजल्ट आप देख सकते हो। इसका भी जो हमने 24 से 48 घंटे के अंदर अंदर ही स्प्रे कर दिया था बुआई के बाद में, तो उसमें भी आप देख सकते हो जो काचरी जो होती हैं उसके ऊपर भी इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। कुछ काचरी अंकुरित नहीं हुई हैं और कुछ हो गई हैं, वह भी चाल नहीं पकड़ पा रही हैं। आज 10 दिन में भी ये कंडीशन है, निकलने के बाद में पीली पड़ के सूखने की कगार पर ये लग रही हैं। और इसकी जड़ें आप देख सकते हो बिल्कुल भी हरी नहीं है, बिल्कुल ही ख़त्म होने की कगार पर ये भी है। इसमें जड़ें आप देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ जो तांत निकलती है वही है, और जिसकी वजह से यह पोषक तत्व नहीं मिलने के कारण इसके सभी सिस्टम भी ब्लॉक हो चुके हैं और यह धूप निकलने पर बिल्कुल ही सूख जाएगी। तो आप रिजल्ट देख सकते हो, बोखने के ऊपर भी इसका रिजल्ट आप देख सकते हो कि इसको उखाड़ने पर इसकी जो जड़ है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो रही हैं। तो अगर आपने भी जो strong arm का स्प्रे अगर किया है और आपके यहाँ पर भी खरपतवार उग आई थी तो उसके बाद भी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अंकुरण के पहले भी ख़त्म इसने किया है और स्प्रे के बाद कोई खरपतवार अगर उग चुकी है तो वह भी यह समाप्त कर देगा, जो कि आप देख रहे हो। जो बोखना नाम की जो खरपतवार काफ़ी खतरनाक स्थिति बना रही है इस वर्ष, उसे भी इसने अच्छा कंट्रोल किया है और यह भी जो है अच्छा नियंत्रण दे रहा है। अब हम जो डाइक्लोसुलम यानी कि Dhanuka की Daboch का जहाँ पर स्प्रे किया है वहाँ पर चलने का प्रयास करते हैं। किसान साथियों, हम Dhanuka की Daboch का जहां पर स्प्रे किया था जिसमें भी डाइक्लोसुलम है वहां पर आ चुके हैं और वहां पर भी बिल्कुल जो strong arm की जो कंडीशन होती है वही कंडीशन है। खरपतवार कुछ तो उगे ही नहीं है और 10 से 20 प्रतिशत खरपतवार उगे थे वह भी चाल नहीं पकड़ पा रहे हैं और बिल्कुल ही जिस कंडीशन में वह निकले थे वहीं पर 10 दिन हो गए हैं और बारिश की वजह से वहीं पर रुक गए हैं और अब धूप निकलने पर बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि इनकी जो जड़ें हैं वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी हैं, सड़ चुकी हैं। आप जो है विजुअल में भी देख सकते हो। और ये जो दूधी नाम का खरपतवार है इसको भी वहीं पर रोक दिया है और इसकी भी जो जड़ है वह काली पड़कर जो है ख़त्म होने की कगार पर पड़ रही हैं। तो दोनों का रिजल्ट बेस्ट आया है। अगर तुलना की बात करें तो जो Authority है वह महंगा प्रोडक्ट है, तो उसका रिजल्ट भी हमें उसकी जो कीमत है उसके हिसाब से ही देखने को मिला है जी। और जो strong arm और जो Daboch हैं डाइक्लोसुलम के जो भी प्रोडक्ट हैं वह हमने डाले थे, तो उनका जो खर्चा है वह 200 से 250 रुपये प्रति बीघा का है, तो उनका रिजल्ट अभी थोड़ा हमें लेट देखने को मिला है या थोड़ा गुन्निस देखने को मिला है। तो आप अपने बजट के अनुसार, अपने खर्चे की जो अवधि है उसके अनुसार और अपनी जो घर की स्थिति के अनुसार जो है स्प्रे कर सकते हो दोनों में से किसी का भी। पर Authority का रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिला है, हमें उससे पूरी संतुष्टि है। बाकी जो Daboch और strong arm के जो रिजल्ट हैं वह थोड़े गुन्निस देखने को मिले हैं, जो कि आप विजुअल में देख रहे हो, पर उन्होंने भी काम अपनी कीमत के अनुसार पूरा किया है। तो आपने कौन सा स्प्रे किया था, आपको किसका रिजल्ट अच्छा लगा, वो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। हमारी जानकारी बताने का तरीका और जो प्रैक्टिकल हमने किया है वह आपको कैसा लगा वह कमेंट में ज़रूर बताएं। और वीडियो को लाइक करें जिससे हमें हौसला मिले और हम ऐसी ही जानकारी जल्दी से जल्दी लाने का प्रयास करें दोस्तों। तो आप कमेंट जरूर करें, वीडियो को आप पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कौन-कौन किसान भाई वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं। और आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे कि जो हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। अगर आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का प्रयास हम करेंगे। और यह सोयाबीन हमारी इकसठ चौबीस की वेराइटी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फुटाव लेती हैं और काफ़ी ज़्यादा फैलती हैं। और अगर इसे ज़्यादा मात्रा में जो डाल दिया जाए तो यह फिर जो है नीचे गिरने की, आड़ी पड़ने की समस्या आती है। अब इसमें हम कुलचे जो जो डोरे होते हैं वह चलाएंगे और उसके माध्यम से जो ये खरपतवार सड़ रही है ये पूरी तरह से ख़त्म करने का प्रयास हम करेंगे। तो ये थी जानकारी, आपने वीडियो को अंत तक देखा उसके लिए आपका विशेष धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।